मप्र कक्षा एक से बारह तक के समस्त स्कूलों के लिए अनिवार्य लोक शिक्षण आदेश 20 अगस्त तक पूर्ण करें। लोक शिक्षण संचालनालय, मध्य प्रदेश। दिनांक 22 अगस्त 16। एक समस्त कलेक्टर देश, मुख्य कार्यालय समस्त संभागीय संदेश, समस्त शिक्षा अधिकारी, आयुक्त आदिम जाति कल्याण विभाग प्रदेश, समस्त जिला परियोजना समय समय शिक्षा अभियान 2022-23 अंतर्गीय संस्था का एक से बारह तक अध्ययनरत समस्त विद्यार्थियों का प्रतिप्रदेश उपा अपक्ष एवं कृति संदर्भ स्कूल शिक्षा विभाग का पत्र एक हजार दो सौ छह बटा एक लाख पचहत्तर हजार दो सौ सत्तावन बाईस बटा बीस माइनस दो दो हजार बाईस। समेकित छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत शून्य आठ विभागों की सत्ताईस प्रकार की छात्रवृत्ति योजनाओं का क्रियान्वयन शिक्षा पोर्टल के माध्यम से किया जा रहा है। वर्ष 2022-23 से महिला बाल विकास द्वारा संचालित सी लक्ष्मी योजना का क्रियान्वयन भी शिक्षा पोर्टल के माध्यम से किया जाना है। त्र दो हज़ार बाईस माइनस तेईस से अंतर्गत शासकीय अशासकीय संस्थाओं से बारह तक अध्ययनरत रामरत विद्यार्थियों का शिक्षा पोर्टल पर शत प्रतिशत प्रवेश उपरांत प्रोफाइल अपडेशन एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति निम्नानुसार कार्यवाही की जाना है। एक विद्यार्थियों का शाला में नामांकन रिक्शा पोर्टल पर रात्र प्रारंभ होने से ही सभी शासकीय अशासकीय संस्थाओं का से बारह अध्ययनरत विद्यार्थियों का रायवार एवं विद्यार्थीदार नामांकन फॉर्म प्रचलन में है। गत वर्ष नामांकित एक दशमलव चार शून्य करोड़ विद्यार्थियों की तुलना में अद्यतन 120 करोड़ विद्यार्थियों का नामांकन शिक्षा पोर्टल पर किया गया है। शिक्षा पोर्टल पर प्रतिशत विद्यार्थियों का नामांकन की कार्यवाही दिनांक 20 अगस्त 2022 तक पूर्ण कराया जाना सुनिश्चित करें। दो विद्यार्थियों का, का प्रोफाइल अपडेशन नामांकन उपरांत समस्त विद्यार्थियों का प्रोफाइल दर्ज अपडेट किया जाना अनिवार्य है। प्रोफाइल में दर्ज जानकारी के आधार पर ही विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति आदि अन्य योजनाओं की पात्रता सुनिश्चित होती है। प्रोफाइल अपडेशन के आधार पर छात्रवृत्ति की गणना प्रत्यह सिस्टम द्वारा की जाती है, जिसे विभाग द्वारा जारी की गई विवरण का अनुसार परीक्षण कर लिया जाए। यदि किसी प्रकार की विसंगति पाई जाती है, प्रोफाइल लॉक करने से पूर्व प्रोफाइल को एक्टिव करने की सुविधा सभी ऑपरेटर एवं शिक्षकों की आई की पर उपलब्ध है। पूर्ण रूप से आश्वस्त होने के उपरांत ही प्रोफाइल लॉक किया जाए। तीन विद्यार्थियों छात्रवृत्ति स्वीकृति संधित विभागों द्वारा छात्रवृत्ति योजनाओं में किए गए संपरिवर्धन विलोपन को सम्मिलित कर शासन स्कूल शिक्षा विभाग के संदर्भित पत्र द्वारा वर्ष 2022-23 में समेकित छात्रवृत्ति योजना क्रियान्वयन हेतु विभिन्न विभागों द्वारा प्रदाय की जाने वाली छात्रवृत्ति की पात्रता एवं दरों को संकलित कर समेकित छात्रवृत्ति विवरणिया परिशिष्ट एक अनुसार जारी की गई है। वर्ष 2022-23 से महिला बाल विकास द्वारा संचालित लाडली लक्ष्मी योजना का दिन वर्ष 2022-23 से शिक्षा पोर्टल के माध्यम से किया जाना है।
जिसे कि योजना एक दशमलव एक पर किया गया है। चार, प्रोफाइल अपडेशन एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति। इस वर्ष छात्रवृत्ति स्वीकृति की कार्यवाही दो चरणों में की जाएगी। चार दशमलव एक कक्षा एक से आठ के विद्यार्थियों का प्रोफाइल अपडेशन एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति कक्षा से तक अध्ययनरत विद्यार्थियों का प्रोफाइल अपडेशन रिक्शा पोर्टल पर दिनांक अठारह अगस्त दो हज़ार बाईस से प्रारंभ होगा। अतः कक्षा से एक अध्ययनरत विद्यार्थियों का प्रोफाइल अपडेशन शासकीय अशासकीय शालाओं द्वारा दिनांक 5 सितंबर 2022 तक एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति दिनांक 10 सितंबर 2022 तक अनिवार्य रूप से पूर्ण कराया जाना सुनिश्चित करें। प्रोफाइल अपडेशन में मोबाइल नंबर का अकाउंट नंबर आदि की मता से जांच कर प्रविष्टि की जाए। बयालीस कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थियों का प्रोफाइल अपडेशन एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति 9 से 12 में अध्ययनरत प्रत्येक विद्यार्थियों का आधार एक ही अनिवार्य है। वर्ष 2022-23 से उपरोक्त विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति का भुगतान उनके आधार लिंक बैंक अकाउंट में ही किया जाएगा। 9 से 12 में अध्ययनरत विद्यार्थियों के प्रोफाइल अपडेट एवं छात्रवृत्ति स्वीकृति को सुविधा रिक्शा पोर्टल पर संभवतः 1 सितंबर 2022 से उपलब्ध कराई जा सकेगी। अतः विद्यार्थियों के आधार एक के हेतु आवश्यक व्यवस्था कराने हेतु आवश्यक तैयारी करके रखे एवं मोबाइल नंबर की जानकारी उक्त तिथि के पूर्व संकलित कर तैयार रखे, जिससे प्रोफाइल अपडेशन का कार्य प्रारंभ होते ही उक्त अनुसार जानकारी प्रोफाइल में अधिलिन्य प्रविष्ट की जा सके। विद्यार्थियों को आधार एक हेतु प्रक्रिया पृथक से जारी की जाएगी। अतः समस्त संभागीय संयुक्त संचालक कार्य प्रगति की प्रतिदिवस जिला एवं विकासखंडवार समीक्षा एवं समस्त जिला शिक्षा अधिकारी संकुलदार समीक्षा करें तथा कार्य में पिछड़ने वाले जिले संस्थाओं को आवश्यकतानुसार मार्गदर्शन निर्देश प्रदान कर समय सीमा में छात्रवृत्ति स्वीकृति का कार्य पूर्ण कराया जाना सुनिश्चित करें। आयुक्त लोक शिक्षण म प्र वो भोपाल दिनांक 16 अगस्त 2022।